सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि वीडियो क्वालिटी में इंप्रूवमेंट नज़र आ रही है या नहीं, क्योंकि अगर नहीं आ रही फिर तो
पैसा बर्बाद।
तो फाइनली दोस्तों मैंने अपना पहला कैमरा ले लिया है। कौन सा कैमरा लिया है शायद आपको वीडियो के टाइटल और थंबनेल से पता चल गया होगा। मैंने लिया है canon का EOS m50 और आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच रीजंस बताने वाला हूं जिसकी वजह से मैंने इस कैमरा को लिया and why you should consider it अगर आप यूट्यूब पे वीडियोस बनाना चाहते हो या ऑलरेडी बना रहे हो और अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव करना चाहते हो। अब अगर हम लोग यूट्यूब की बात करें तो ऑटोमेटिकली आपके माइंड में तीन चार कैमराज आ जाते हैं। सबसे पहले canon 200D, उसके बाद Canon M50, Canon 250D slash Mark two slash Canon S L three, एक ही कैमरा के तीन नाम है। उसके बाद m50 mark two आ जाता है and in the end Sony A sixty one hundred and A sixty four hundred. अब अगर आपका बजट लो है तो 60 से 65,000 के बीच में आपको canon का 200D मिल जाएगा यूज्ड कंडीशन में। इसके बाद m50 की बात करें तो मैंने ये यूज्ड कंडीशन में लिया है, 82,000 का मुझे मिला है, तो 80 से 85,000 के बीच में आपको m50 भी मिल जाएगा। उसके बाद canon 250D की बात करें तो वो भी सिमिलर प्राइस में आपको मिल जाएगा 80 टू 85,000। लेकिन अगर ये दोनों कैमराज आपको न्यू कंडीशन में लेने तो अराउंड 1 लाख तक आपको दोनों मिलेंगे। अब इसके बाद Canon M50 Mark II की बात करें तो वो 1,20,000 का आपको मिलेगा और सिमिलर प्राइस में आपको A6100 भी मिल जाएगा। A6400 की बात करें तो वो अराउंड 1,60,000 का आपको किट लेंस के साथ मिलेगा। अब ये मैंने आपको जनरल कैमराज रिकमेंड किए हैं यूट्यूब के लिए, आ, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप 1 लाख के ऊपर स्पेंड कर रहे हो तो आप डेफिनेटली सोनी की तरफ जाओ। वहाँ पे आपको जो वीडियो क्वालिटी मिल रही है वो canon के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। So definitely Sony A6100 को आप कंसिडर कर सकते हो, 1,20,000 में आपको वो मिल जाएगा। अब दोस्तों फाइनली वापस आते हैं canon m50 की तरफ और सबसे पहले रीज़न की बात करें जिसकी वजह से मुझे ये कैमरा काफ़ी पसंद आया वो है इसकी प्राइस। अब प्राइस के बारे में जैसे मैंने आपको बताया यूज़ कंडीशन में मैंने लिया है 80 से 85,000 के बीच में। I don't think कि कोई भी और कैमरा आपको मिलता है जो कि इस तरह की क्वालिटी आपको दे सकता है। तो डेफिनेटली फॉर द प्राइस आपको जो क्वालिटी मिल रही है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और बजट में I think it is one of the best cameras. इस प्राइस रेंज में ना तो आपको सोनी की तरफ से कोई कैमरा मिल रहा है ना पैनासोनिक की तरफ से। canon का 250D आपको सिमिलर प्राइस में मिलता है, लेकिन वो एक DSLR कैमरा, ये एक मिररलेस है। तो इन दोनों के ऊपर थोड़ा सा रिसर्च करके आप अपने लिए बेस्ट कैमरा चूज़ करो। दोस्तों सेकंड जो रीज़न है वो है यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस। अगर आप एक बिगिनर हो मेरी तरह तो डेफिनेटली आप canon का कैमरा परचेज करो और बाद में आप अपग्रेड कर सकते हो सोनी, पैनासोनिक या इवन canon के कैमराज में। आ, लेकिन शुरू में मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप canon की तरफ जाओ। यहाँ पे जो आपको ओवरऑल मेन्यू सिस्टम मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी है और आप जल्दी सीख पाओगे। तो बिगिनर्स के लिए मैं डेफिनेटली canon का कैमरा रिकमेंड करूंगा, काफ़ी ईजी टू यूज़ है और मुझे 2-3 दिन हो गए ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैं सीख गया हूँ उस कैमरा के बारे में और बाद में जब आपको अपग्रेड करना होगा आप अपग्रेड कर सकते हो।
दोस्तों थर्ड रीज़न के बारे में बात करें तो वो है इस कैमरा का फुली आर्टिकुलेटिंग टच स्क्रीन। अब इस कैमरा में आपको एक थ्री इंचेस की स्क्रीन मिल जाती है, फुली टच स्क्रीन है। आप इसको फ्लिप आउट कर सकते हो, फ्लिप अप स्क्रीन नहीं है सोनी की कैमरास की तरह। अगेन ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी अगर आप एक बिगिनर हो, क्योंकि आप इजीली नेविगेट कर सकते हो मेन्यू में, तो आपको ये छोटे छोटे बटन्स नहीं प्रेस करने होंगे, डायरेक्टली आप टच स्क्रीन पर प्रेस करके अपने जो कैमरा की सेटिंग्स है उनको चेंज कर सकते हो। एक और फीचर जो मुझे इस कैमरा के बारे में काफ़ी अच्छा लगा एंड आई थिंक ये आपको canon के सारे कैमराज में मिल जाता है जिनमें आपको वाईफाई कनेक्टिविटी मिलती है, वो है कि आप canon कैमरा कनेक्ट ऐप से अपने फ़ोन के थ्रू अपनी कैमरा को देख सकते हो और आप सेटिंग्स भी चेंज कर सकते हो यहाँ से। तो ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अगेन एक यूज़फुल फीचर लगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया बिगिनर्स के लिए ये फीचर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एक यूट्यूबर के लिए अगर आप अकेले वीडियोस बनाते हो तो ये फीचर्स आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। एंड एक टच स्क्रीन है, फ्लिप आउट स्क्रीन है, तो व्लॉगिंग में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा ये। दोस्तों पॉइंट नंबर फोर की बात करें जिसकी वजह से मुझे ये कैमरा काफ़ी पसंद आया, वो है इसका कॉम्पैक्ट डिज़ाइन और फॉर्म फैक्टर। अब इस कैमरा को लेने से पहले मुझे पता था कि ये कॉम्पैक्ट कैमरा होने वाला है, बट जब मैंने एक्चुअल में इसको देखा तो मैं काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ हो गया था, क्योंकि ये कैमरा काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है और काफ़ी स्लिम कैमरा है। और अगर आप इसको एक डी एस एल आर से कंपेयर करते हो तो आपको साइज़ में ऑब्वियसली काफ़ी डिफरेंस मिलेगा, क्योंकि ये एक मिररलेस कैमरा है और मिररलेस कैमरा साइज़ में जनरली काफ़ी छोटे होते हैं। तो अगर आपको छोटे कैमरास पसंद है, लाइट वेट कैमरास पसंद है, डेफिनेटली Canon m50 की तरफ आप जा सकते हो। अब जिस तरह की वीडियोस मैं बनाता हूँ मुझे कोई डिफरेंस नहीं पड़ता अगर मेरा कैमरा थोड़ा बड़ा हो, लेकिन व्लॉगर्स के लिए ही फीचर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप पब्लिक में व्लॉगिंग करते हो या ज़्यादा टाइम व्लॉगिंग करते हो तो एक लाइट वेट कैमरा होना, एक छोटा कैमरा होना आई थिंक काफ़ी ज़्यादा बड़ा एडवांटेज है। सो व्लॉगिंग के लिए अगेन ये फीचर काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है और इन जनरल काफ़ी लोगों को कॉम्पैक्ट कैमरास पसंद आते हैं। आप इसको अपने पॉकेट में डाल सकते हो, लेंस निकाल के अपने बैग में आराम से डाल सकते हो। तो अगर आप ज़्यादा ट्रैवल करते हो तब भी ये कैमरा आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। एंड अगेन मुझे इसका जो कॉम्पैक्ट साइज़ है, कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर है, वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। दोस्तों पॉइंट नंबर फाइव की बात करें तो वो है इस कैमरा का किट लेंस एंड इसकी लेंस सिलेक्शन। अब इस कैमरा में आपको जो किट लेंस मिलता है वो है एक 15 to 45 M M I S S T M lens. Image stabilization आपको इसके लेंस में मिल जाती है, प्लस जो फोकल रेंज है आई थिंक वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। 15 एम एम काफ़ी एक वाइड फ्रेम आपको दे देती है, तो व्लॉगिंग के लिए अगेन ये फीचर काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। प्लस आपको जूम का भी फीचर मिल जाता है, तो 45 एम एम आपको मैक्सिमम जूम मिलता है। एंड ये जो 15 एम एम का फीचर है ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। आ, मैं करेंटली इस वक्त 16 टू 17 एम एम पे शूट कर रहा हूँ और 3.5 अपर्चर है मिनिमम इसका, तो किट लेंस इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी अच्छी वीडियो क्वालिटी आपको मिल रही है। इस वक्त जो ये वीडियो शूट हो रही है वो भी मैं किट लेंस से बना रहा हूँ, तो आप देख सकते हो किस तरह की आपको क्वालिटी मिलेगी किट लेंस पे। अब इसके लेंस सिलेक्शन के बारे में बात करें तो क्योंकि ये canon का मिररलेस कैमरा है तो यहाँ पे आपको canon का ई एफ एम माउंट मिलता है और canon ने जनरली ज़्यादा लेंसेज नहीं बनाए। कुछ लेंसेज अच्छे आपको मिलते हैं जैसे कि canon का 22 mm F two lens, वो आप डेफिनेटली इस कैमरा के लिए ले सकते हो। आ, बाकी आपको सिग्मा के तीनों लेंसेज मिल जाते हैं 16, 30 एंड 56 mm इस कैमरा के लिए नेटिवली ई एफ एम माउंट। लेकिन अगर आपको canon के सारे लेंसेज यूज़ करने हैं ई एफ माउंट वाले तो आपको एक अडेप्टर बाय करना होगा जो आपको चार से पाँच हज़ार का मिल जाएगा, जहाँ पे आप डायरेक्टली canon के बाकी लेंसेज को इस कैमरा पे माउंट कर सकते हो। तो ये भी मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा एडवांटेज है इस कैमरा का, क्योंकि canon की जो लेंस सिलेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा है और आपको डेफिनेटली कोई अच्छा और चीप लेंस मिल जाएगा। उसके अलावा आप एक स्पीड बूस्टर का भी यूज़ कर सकते हो जिसका फंक्शन सेम है लेकिन आपको थोड़ी बहुत फुल फ्रेम वाली लुक भी दे देगा। तो दोस्तों ये थे मेरे टॉप फाइव रीजंस जिसकी वजह से मुझे ये कैमरा काफ़ी पसंद आया और आई वुड डेफिनेटली रिकमेंड कि अगर आप मार्केट में एक कैमरा ढूंढ रहे हो और आपका बजट अराउंड एटी थाउजेंड है तो आप canon m50 की तरफ जाओ। और ये सारे फीचर्स जो मैंने आपको बताए हैं वो ऑलमोस्ट एक ही ग्रुप को टारगेट कर रहे हैं, वो है व्लॉगर्स। इसलिए ये कैमरा व्लॉगर्स के बीच में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि आपको व्लॉगर ओरिएंटेड फीचर्स काफ़ी सारे मिलते हैं। तो व्लॉगिंग के लिए आई थिंक ये one of the best cameras है। विद दैट सेड कुछ डिसएडवांटेजेस भी आपको मिलती हैं इस कैमरा में, जैसे कि अगर आप 4K वीडियो में शूट करो तो आपको काफ़ी ज़्यादा क्रॉप मिलता है और उसके अलावा जो ड्यूल पिक्सल ऑटो फोकस है वो आपको नहीं मिलता। आ, लेकिन अगर आप मेरी तरह वीडियोस बनाते हो तो ये ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाला आपके लिए, बिकॉज आप कैमरा को थोड़ा पीछे रख के और मैनुअल फोकस को यूज़ करके वीडियोस बना सकते हो। तो 4K भी इसका यूजेबल है अगर आप मेरी तरह वीडियोस बनाते हो एक जगह पर बैठ के, लेकिन व्लॉगिंग के लिए या बाकी मैं आपको इसका 4K रिकमेंड नहीं कर सकता क्योंकि ऑटो फोकस में काफ़ी ज़्यादा हंटिंग है। इन दी एंड दोस्तों I want to thank you all because ये सब आप लोगों की वजह से पॉसिबल हुआ है। अगर आप मेरी वीडियोस ना देखते, इस चैनल को सपोर्ट ना करते तो शायद मैं ये कैमरा कभी ना लेता। And once again thank you. काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली हैं और stay tuned for that. And uh, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye and अल्लाह हाफिज़।